खराब पोस्चर, झुके हुए कंधे, शोल्डर जॉइंट पेन यानी कंधों में दर्द, मूवमेंट करते हुए कंधों और गर्दन से आवाज़ आना, गर्दन में दर्द, स्कैपुलर रीजन में दर्द, frozen shoulder, shoulder joint adhesive capsulitis, rotator cuff problem. Friends, आज के टाइम में इन प्रॉब्लम से परेशान पेशेंट्स की क्लिनिक ओपीडी में भरमार है। इनमें से ज़्यादातर प्रॉब्लम का कारण है अपर बैक, शोल्डर जॉइंट और सर्वाइकल रीजन के आसपास की मसल्स का कमज़ोर होना।
फ्रेंड्स, मैं फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर हेमलता, नमस्कार। जून PHYSIOTHERAPY चैनल में आपका स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि इस तरह की प्रॉब्लम से टाइम रहते हम कैसे दूर रह सकते हैं और इनमें से अगर कोई भी प्रॉब्लम जाने अनजाने हमें घेर लेती है तो उससे कैसे निजात पाएँ। इस वीडियो में हम क्लिनिक ओपीडी में कुछ shoulder joint strengthening exercises patient को सिखाएँगे। इस वीडियो के माध्यम से आप भी इन एक्सरसाइजेस से फ़ायदा उठा सकते हैं। चलिए एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। सुषमा जी, आशा जी, दोनों की लगभग एक ही प्रॉब्लम है। अब आपका आशा जी, आपका फ्रोजन शोल्डर खुल चुका है, तो अब आपको शोल्डर स्ट्रेंथनिंग करनी है, ठीक है ना? नहीं तो फिर ये दर्द बना ही रह जाएगा। और आपको सुषमा जी का पीठ की प्रॉब्लम थी तो ये स्कैपुलर स्ट्रेंथनिंग होगी, शोल्डर स्ट्रेंथनिंग होगी तो आपको ज़्यादा फायदा होगा। इसके लिए आपने क्या करना है, इस तरह से जो आपकी ठोड़ी के नीचे रोल है, आप दोनों की ठोड़ी के नीचे रोल है, उसको अपनी ठोड़ी से आपने दबा के रखना है। आप अपने दोनों हाथ सीधे कीजिए। यस, आप भी आशा जी। यस, अब इस ठोड़ी को नीचे दबाते हुए रोल के ऊपर हाथों को, अंगूठों को ऊपर ऊपर कीजिए, ऐसे ये कीजिए, ऊपर की तरफ होने चाहिए आपके, ये सामने रखिए। यस, ऊपर उठाइए मैम, ऊपर उठाओ, हवा में उठाओ हाथ दोनों, कोनी सीधी, देख रहे होंगे कितना टफ है, है ना? जोर लगा, अच्छा जोर लगा। आशा मैम दूसरा भी जो कंधा जाम था उसका भी सामने उठाओ, थोड़ा सा टच छोड़ने की कोशिश करो। हाँ सुषमा जी, थोड़ा सा और उठाइए। यस, छोड़ दीजिए नीचे। इनिशियली क्या होगा सुषमा जी, आपसे ऊपर नहीं उठाया जाएगा ज़्यादा देर, क्योंकि शुरुआत है, तो धीरे धीरे आप ऊपर उठाएँ, फटाफट नीचे रखें। ऊपर उठाइए, यस, नीचे रखिए। आशा मैम आप भी कोशिश कीजिए, बहुत सुंदर कोशिश हो रही है। आशा जी बहुत अच्छा किया, डाउन, हाँ दोनों को बराबर उठाने की कोशिश कीजिए, बहुत बढ़िया। ऐसा आप टेन टाइम्स करेंगे, कीजिए फटाफट। One, good, two, hmm, three, hmm, four, फाइव, छोड़िए, सिक्स, ऐसे टेन टाइम्स, ठीक है? ये एक्सरसाइज थी आई एक्सरसाइज शोल्डर स्ट्रेंथनिंग के लिए। आई की तरह बना ना, कैपिटल आई की तरह आपकी बॉडी बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन में हुई। अब करेंगे टी एक्सरसाइज। तो टी बनाइए, कैसे बनाएँगे आप टी? साइड में दोनों हाथों को लेके आइए। नेक्स्ट एक्सरसाइज टी एक्सरसाइज। इसमें आप दोनों ने हाथ फैला लिए अपने साइडों में तो टी बन गया। अब ऐसे ही अंगूठे को ऊपर रखना है, हवा में उठाइए। Nice. Ten second ten seconds तो आप होल्ड नहीं कर पाएँगे, बस उठाइए और रखिए, लेकिन झटके के साथ नहीं उठाना। हाँ, ठोड़ी रखिए या माथा भी रख सकते हैं। हाँ जी, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, बस वो इसलिए है कि आपकी बॉडी स्टेबल हो। नाइस, रखिए, फिर उठाइए। वेरी गुड। हाँ, बहुत अच्छा। ये बात आपका आशा जी हाथ ज़्यादा ऊपर नहीं जा रहा, लेकिन कोशिश बहुत अच्छी है। ऐसे ही करके जाएगा आपका, कीजिए। बहुत बढ़िया। टच छोड़ना शुरू कर गया ना तो स्ट्रेंथ आनी शुरू हो जाएगी। स्ट्रेंथ आएगी तो आपका पेन भी जाएगा, नहीं तो पेन रह रह के आएगा। कमजोर हाथ में दोबारा से पेन आएगा, ठीक है। अब आप तीन पाँच सेकंड के लिए रोकना, पाँच सेकंड के लिए रोकना। हाथ दोबारा से सुषमा जी हाथ फैलाइए, हाँ ऊपर उठाइए। One two three four five, down. हाँ फिर उठाइए। One two three four five, किसी भी एक्सरसाइज में झटका नहीं लगना। फिर उठाइए। One two three four five, down. Good. अब सुषमा जी, आशा जी, हम तीसरी एक्सरसाइज करेंगे। इस एक्सरसाइज का नाम है वाई एक्सरसाइज, ठीक है। उठाइए आप हाथ को, ऐसे ही टच छोड़ना। वेरी नाइस, बहुत अच्छा किया आपने, कोशिश अच्छी है। छोड़िए, रखिए नीचे, बहुत बढ़िया। बस झटका नहीं मारना ऊपर उठाते हुए। उठाइए। One two three four five, down. Good. फिर से कीजिए। One two three four five, down, up. अच्छा, थक गए हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, इतना ही हो पा रहा है, कोई दिक्कत नहीं। धीरे धीरे करके बढ़ाइए। अगर शुरू में होल्ड नहीं होता, सिर्फ उठाइए रखिए, ठीक है। और अगर होल्ड हो पाए तो पाँच सेकंड तक होल्ड कर लीजिए। और अगर सिर्फ पाँच ही रिपीटेशन हो पाते हैं तो पाँच कीजिए, अगर इससे ज़्यादा हो पाते हैं तो दस पे चले जाइए। धीरे धीरे आपने इस एक्सरसाइज को तीस बार करना है, ठीक है। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं, W exercise. Next exercise W exercise. इसमें आपने इस तरह से डब्ल्यू की शेप बनानी है, ठीक है। और आपको कंधा ऊपर उठाना है, उठाइए, कंधे से खोलिए, ये बात छोड़ दीजिए नीचे। हाँ कीजिए। वेरी नाइस आप पीछे स्कैपुला के साथ में यहाँ पे देख रहे होंगे ना कि कितना अच्छा काम हो रहा है इस जगह पे। पता चल रहा है सुषमा जी? हाँ। आशा जी यहाँ फील हो रहा है ना चोटी के पीछे? हाँ करो इसको। हाँ पाँच वन से स्टार्ट करते हैं। हाँ one very good two very good three ठीक है फोर हम्म फाइव। आप जो मैंने दूसरी एक्सरसाइज बताई थी डब्ल्यू वाली, वो डब्ल्यू से आई की शेप में जाना आपको, डब्ल्यू से आई बनाना है। जाइए, वेरी गुड। वापस आइए, हवा में रखना है हाथ। गुड। ये थोड़ा सा मुश्किल होगा, उठा के रखोगे तो मुश्किल होगा, लेकिन करना है। हाँ कीजिए कीजिए कीजिए, फटाफट कीजिए। Yes, one two three, good good good, four five. ये आपने फाइव टाइम्स किया है ना, इसको ten times, fifteen times, twenty times और होल्ड के साथ जैसे आपकी बॉडी आपको अलाउ करती जाए, नेक्स्ट थ्री मंथ्स तक आपको ये एक्सरसाइज करनी है। ठीक है, मसल स्ट्रांग होंगी तो दोबारा से पेन नहीं आएगा, फ्रोजन शोल्डर भी नहीं होगा, कंधों में भी दर्द नहीं आएगा। अगर नहीं करोगे तो परेशानी आएगी। ठीक है, ओके जी।
फ्रेंड्स, अगर आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपकी सोसाइटी में जो ये प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है आप उसको रोकने में या आप उसको कंट्रोल करने में या उन लोगों को इस वर्स्ट सिचुएशन से बचाने में उनकी मदद कर सकें। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हों तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this channel.